Hello and welcome to StudyWuddy. मेरा नाम है अविनाश सिंह और आज हम डिस्कस करेंगे Indian Rhino Vision 2020 के बारे में। ये topic ecology and environment point of view से इंपॉर्टेंट है यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के लिए। ये प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है और साथ ही ये स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशंस में जैसे कि BPSC, UP PCS, Jharkhand PCS, Odisha PCS, ये सारे एग्जामिनेशंस में पूछा जा सकता है। यही नहीं, किसी भी एग्जाम में जिसमें जीएस पूछा जाता हो उस एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लेक्चर शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा कि चैनल को तो बहुत सारे लोग देख रहे हैं, but 70% people are not subscribing to the channel. तो please like, share and subscribe to the channel so that we can keep making more videos. अगर आप लोग, जब आप लोग हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं तो इससे हमें हिम्मत और हौसला मिलता है और हम अपने चैनल पर और भी वीडियोस डालते रहते हैं। तो please help us grow and be a part of our YouTube family. So let's start the lecture guys. आज हम डिस्कस करेंगे Indian Rhino Vision 2020 के बारे में। Indian Rhino Vision 2020 जिसको आईआरवी 2020 भी कहा जाता है, ये दो राइनोज को छोड़े जाने के बाद बंद हो गया था, एक एडल्ट मेल और एक फीमेल, और इसे छोड़ा गया था आसाम के मानस नेशनल पार्क में और उसको ट्रांसपोर्ट किया गया था पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से, जो कि उससे 185 किलोमीटर पूर्व की दिशा में स्थित है। आईआरवी 2020 क्या है? तो 2005 में कुछ कंजर्वेशनिस्ट और बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल के मेंबर्स ने मिलके और गवर्नमेंट ऑफ आसाम ने मिलके ये काम किया और उन्होंने एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी डेवलप किया जिसके, जिससे इस स्पीसीज को मैनेज किया जा सके, क्योंकि Indian Rhino का पॉपुलेशन बहुत ही ज़्यादा कम होते जा रहा था और ये एक एंडेंजर्ड स्पीसीज में आ चुका था और इनका हंटिंग बहुत ही इंडिस्क्रिमिनेटली होता है। इनके हॉर्न्स के लिए इंडिया में बहुत तरह के राइनोसोरस पाए जाते हैं, वन हॉर्न राइनोसोरस जिसमें से एक है और सबसे ज़्यादा हंटिंग वन हॉर्न राइनोसोरस का ही किया जाता है। तो इस फोटो में भी आप देख सकते हैं कि ये एक वन हॉर्न राइनोसोरस का फोटो है। इसमें यहाँ इसकी सींग है, छोटी सी सींग है। बहुत सारे राइनोस की बड़ी बड़ी सींगें भी होती हैं। इन राइनोस की बड़ी बड़ी सींगें भी होती है, तो इन्हीं सींगों के लिए इनको हंट किया जाता है और इनका सींग काट लिया जाता है। साथ ही इनका खाल भी काम में आता है और ये पोचर्स के फेवरेट रहे हैं। इनका विजन था कि ये 3000 राइनोस को आसाम में ला सके, मतलब उनका ब्रीडिंग करके इन्हें इनका पॉपुलेशन 3000 तक कर सके और उन सारे राइनोस को पूरे 7 साइट्स पर, आसाम के सातों साइट्स पर फैलाया जाएगा। अब हम देखेंगे कि ये प्लान सक्सेसफुल रहा और इस प्लान को डिजाइन जो कि 2005 में किया गया था, इसने अपने टारगेट को अचीव कर लिया है और आसाम में अभी 3000 से ऊपर राइनोस हैं। लेकिन, लेकिन इनका जो प्लान था कि ये चार जो नेशनल पार्क्स हैं, Kaziranga national park, Orang national park और पवित्रा नेशनल पार्क, इन चारों से हटा के सात में किया जाए, ये नहीं हो पाया। ये सारे चारों प्रोटेक्टेड एरियाज हैं और इन एरिया से बाहर ये लोग इन 3000 राइनोसोरस को नहीं पॉपुलेट कर पाए। आसाम में जबकि 1980 में 5 ऐसे एरियाज थे जहां पर राइनोस रहा करते थे और जो मानस नेशनल पार्क है उसमें क्या हुआ था कि पिग्मी हॉग वहां रहा करते थे और वो ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट हो चुके थे, जिनके कारण 1985 में मानस नेशनल पार्क से वर्ल्ड हेरिटेज साइट का जो खिताब था वो छीन लिया गया और इसके साथ ही काजीरंगा नेशनल पार्क से भी छीन लिया गया था यूनेस्को के द्वारा। जब इन राइनोस को मानस नेशनल पार्क में ट्रांसलोकेट किया गया तो 2011 में मानस नेशनल पार्क को दोबारा से वर्ल्ड हेरिटेज साइट का प्लेस मिल गया यूनेस्को के द्वारा। तो इस लेक्चर में बस इतना ही सा, इतना ही टॉपिक्स इंपॉर्टेंट थे। मिलते हैं हम अगले लेक्चर में, तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching StudyWuddy. Thank you for watching StudyWuddy.